तो आगे हम लोग बात करते हैं 2022 के पेपर के ऊपर, इसको आपको सॉल्व करवाएँगे, ठीक है। बहुत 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 आसान शब्दों में, बहुत आसान भाषा में आपको करवा देंगे। चलिए तो 2022 का पेपर हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे पहला जो क्वेश्चन था भैया 2023, 2022 में, वो तेईस नंबर का हम लोग स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हम लोग पीछे से स्टार्ट कर रहे हैं। मतलब ये चार नंबर में आया था, चार नंबर में, तो हम लोग तीन नंबर और चार नंबर को ही कवर कर रहे हैं। तो तीन नंबर और चार नंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब करवा देंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन था, state any four importance of consumer awareness. देखो एक बात ध्यान रखना इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे, अगर आप लोग पेपर में बैठो तो आप लोग हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में पेपर को पढ़ लेना। इससे क्या होगा, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको शब्द समझ में नहीं आता है, ठीक है, तो आप हिंदी में पढ़ोगे तो आपको जल्दी समझ में जाएगा। उपभोक्ता जागरूकता के कोई चार महत्व बताइए। मतलब क्या हुआ, उपभोक्ता मतलब हम लोग कस्टमर, कस्टमर जो होते हैं, कस्टमर को जागरूक करने के, जागरूक कैसे कर सकते हैं, जागरूक कैसे हो सकते हैं कस्टमर, उनके चार महत्व बता दो, चार पॉइंट बता दो, ठीक है। तो चार पॉइंट्स कौन कौन से हो गए कि स्मार्ट शॉपिंग, मतलब आप जो भी कस्टमर है, जो भी हमारे कंज्यूमर्स हैं, क्या बोलेंगे, कंज्यूमर, कंज्यूमर अवेयर तभी हो सकते हैं, जागरूक तभी हो सकते हैं जब वो स्मार्ट शॉपिंग करें, ठीक है। इंश्योर वैल्यू फॉर मनी, और वो हमेशा इंश्योर करें, वो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि हमें वैल्यू फॉर मनी के लिए जाना है। किसके लिए जाना है, वैल्यू फॉर मनी के लिए। मतलब उसी चीज़ का हमको शॉपिंग करना हो, शॉपिंग करनी चाहिए जिसका उचित दाम हो, उचित दाम हो, अच्छा प्राइस हो, मतलब हमारे लिए वैल्यूबल हो, उसी की हमें स्मार्ट शॉपिंग करनी है। उसके बाद प्रोडक्ट सेफ्टी, भैया आप लोग कुछ ऐसा प्रोडक्ट मत ले आना जो सेफ ना हो, फिर आपको दिक्कत आ जाए, इसलिए हमें प्रोडक्ट सेफ्टी के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए। स्मार्ट शॉपिंग, उत्पाद सुरक्षा, उसके बाद अच्छी कीमतें और कानूनी सुरक्षा, हिंदी मीडियम के लिए ये रहेगा। हम देखो इंग्लिश मीडियम में भी करवा रहे हैं, हिंदी मीडियम में भी करवा रहे हैं, तो हम जब हिंदी में बोलें तो हिंदी मीडियम वाले तो ऑटोमेटिक समझ रहे होंगे चीजों को। फेयर प्राइस, फेयर प्राइस मतलब उचित दाम, अच्छी कीमत, अच्छी कीमत। Purchase the item that have fair price, purchase the item that have fair price, वहाँ वस्तु खरीदें जिसका उचित मूल्य हो। Purchase the item that have fair price, fair मतलब उचित कीमत। लीगल प्रोटेक्शन, अब भैया कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जिनकी आप लीगल होती है, वो कानूनी तौर पर कुछ चीजें लीगल होती है, कुछ इलीगल होती है, तो आप इसका भी ध्यान रखना है कौन सी चीज लीगल है कौन सी इलीगल है, ठीक है। तो इसका भी प्रोटेक्शन करना बहुत जरूरी है, कानूनी रक्षा करना बहुत जरूरी है। तो consumer should know the legal policies and protection, तो कंज्यूमर को हमेशा नोन होना चाहिए, पता होना चाहिए, नो होना चाहिए, पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए भैया, उनको ये पता होना चाहिए कि कौन सी चीज लीगल है कौन सी इलीगल है। आई बात समझ में? तो चलो चार पॉइंट फटाफट बोल दो, स्मार्ट शॉपिंग, प्रोडक्ट की सेफ्टी, फेयर प्राइस और लीगल प्रोटेक्शन। हिंदी मीडियम वाले जल्दी से बोल दो, स्मार्ट शॉपिंग, उत्पाद की सुरक्षा, अच्छी कीमत और कानूनी सुरक्षा।
अच्छा, तेईसवें का और वाला देख लें फटाफट। तेईसवें का और वाला क्या बोलता है, write four points about consumer exploitation. अब भैया आपने कंज्यूमर तो पढ़ लिया, आपने सोचा कि वही तो क्वेश्चन है ये भी, और आपने वही वाला चिपका दिया, और परीक्षा में आपको मिलेगा जीरो बटे सन्नाटा। क्यों मिलेगा? क्योंकि क्वेश्चन में आपने अच्छे से पढ़ा नहीं। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है एक्सप्लोइटेशन। एक्सप्लोइटेशन मतलब शोषण, मतलब जो हमारे कंज्यूमर्स हैं उनको किस तरीके से लूटा जा रहा है, किस तरीके से उनका शोषण किया जा रहा है, उनके, उनको ट्रिक किया जा रहा है, बेवकूफ बनाया जा रहा है। तो बताइए चार पॉइंट कैसे कंज्यूमर को एक्सप्लोइट किया जा रहा है। देखो इंग्लिश मीडियम वाले एक्सप्लोइट बोला करो, शोषण नहीं बोलना है। हिंदी मीडियम वाले शोषण बोलेंगे ताकि आपको जल्दी याद हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश मीडियम वाले को इंग्लिश में लिखना पड़ेगा। तो भैया चार पॉइंट कौन कौन से हैं, तो क्या बोलोगे भैया? ट्रिकिंग पीपल। आजकल क्या हो रहा है, जो, जो कंज्यूमर है, कंज्यूमर को आजकल हर कोई ट्रिक कर देता है, लोगों को, लोगों को धोखे दे, दे देना। ट्रिकिंग मतलब धोखा देना, ट्रिक मतलब धोखा देना, लोगों को धोखा देना। तो ट्रिकिंग पीपल मतलब सम सेलर जो बेचने वाले होते हैं, यूज ट्रिक्स, यूज ट्रिक्स, कुछ ट्रिक बनाते हैं, कुछ धोखे की ट्रिक बनाते हैं, to make people buy things they do not really need to need और वांट। मतलब ऐसा हो रहा है यहाँ पे, मतलब कि कुछ विक्रेता लोग को विशेषता नहीं होने वाली चीजें खरीदने के लिए फुस-, फुसलाती है। मतलब इसको आप थोड़ा सा और करेक्ट कर लेना, बट इसका मतलब यहाँ पर ये हो रहा है कि जो हमारे सेलर्स होते हैं, जो हमारे सेलर्स होते हैं, जो बेचने वाले होते हैं, वो क्या करते हैं, वो लोग कुछ ऐसी ट्रिक बनाते हैं कि आपको वो सामान नहीं चाहिए, उसके बाद भी आपको वो खरीदवा देते हैं, मतलब आप खरीदने में मजबूर हो जाते हैं। तो ये ट्रिक हो गई है। तो हिंदी मीडियम वाले थोड़ा सुधार लेना, यहाँ पे हमने थोड़ा सा, अ, मिस्टेक हो गई हमसे, लेकिन आप लोग भी जानते हैं यार इतनी मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, तो थोड़ा सा आपका भी फर्ज बनता है कि आप लोग भी समझदार बने, आप भी अवेयर बने, आपको आपका शोषण यहाँ पे नहीं होना चाहिए। आई बात समझ में? आपको भी समझदार बनना है, तो अपने हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन कर लेना। चलिए, इंग्लिश मीडियम वालों को कोई दिक्कत नहीं है, उनको हमने समझा दिया। सम सेलर्स, कुछ सेलर्स क्या करते हैं, ट्रिक का यूज करते हैं to make people buy things they, they don't really need और वांट। मतलब उनको चाहिए ही नहीं, they do not really need और want, but seller use trick to make people buy, seller use trick to make people buy, to make people buy. चलो उसके बाद बैड क्वालिटी हो गई, मतलब किस क्या होता है आजकल बैड क्वालिटी का सामान हमें बेच देते हैं, ठीक है। Some, sometimes they sell things that do not work well और ब्रेक क्विकली, मतलब बहुत जल्दी ब्रेक हो जाती है और अच्छे से काम नहीं करती है, तो उसकी क्वालिटी कैसी होती है, बैड क्वालिटी स्टफ। स्टफ बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, जैसे हम लोग हर चीज़ में बोलते हैं ना कि चीज़ चीज़ चीज़, ठीक है, हम लोग हिंदी वाले जो होते हैं वो चीज़ बोलते हैं, अरे वो चीज़ बहुत अच्छी है यार, अरे वो बहुत अच्छी चीज़ है। तो चीज़ मतलब स्टफ, स्टफ मतलब सामान वस्तु कुछ भी, आई समझ में? स्टफ बोलना सीखो आज से, स्टफ, बैड क्वालिटी स्टफ मतलब कुछ भी बेकार चीज़ हमें बेच देते हैं।
Charging too much, charging too much, exploitative sellers might ask for too much money for something that isn't worth it. मतलब कुछ चीज़ों की वर्थ इट नहीं होती, वर्थ नहीं होती, वर्थ मतलब कीमत नहीं होती है, उसके बाद भी उनको सेलर्स इस तरीके से बेचते हैं, मतलब बहुत महँगा करके बेच देते हैं। आ रही बात समझ में? मतलब उसकी कीमत को बढ़ा देते हैं, चार्ज बहुत ज़्यादा करते हैं उस चीज़ के लिए। क्या करते हैं? बहुत ज़्यादा आपसे चार्ज करते हैं, टू मच चार्ज करते हैं, टू मच। उसके बाद नॉट टेलिंग ट्रूथ, कभी-कभी सेलर जो होते हैं आपसे लाई करते हैं, झूठ बोलते हैं। क्या करते हैं? झूठ बोलते हैं। किसके बारे में झूठ बोलते हैं? कि भैया ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, आप खरीद लो, लेकिन रियलिटी में क्या निकलता है, वो, वो प्रोडक्ट अच्छा नहीं निकलता है, तो वो आपसे झूठ भी बोल सकते हैं। हिंदी मीडियम वाले, सच नहीं बोलना, बहुत ज़्यादा पैसे मांगना, बुरी गुणवत्ता का सामान, इस तरीके से आप लोग याद कर लेना, ठीक है। बहुत ईजी है। ट्रिकिंग पीपल, बैड क्वालिटी का stuff, charging too much, not telling the truth. देखो आप लोग इसको मन से भी लिख लेना, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। सबसे जरूरी चीज़ है ये हेडिंग, हेडिंग तो अच्छे से पढ़ लेना बिल्कुल, इनको तो बिल्कुल मत छोड़ना। Some sellers lies about what product can do just to sell more even if it's not true. Some people, some seller मतलब कुछ seller lie about what a product. Some sellers lie, झूठ बोलते हैं। किसके बारे में झूठ बोलते हैं? अबाउट मतलब के बारे में। What a product can do, जो क्या ये प्रोडक्ट कर सकता है, just to sell more, just to sell more, सिर्फ इसलिए झूठ बोलते हैं ताकि वो इसे और सेल कर सके, मोर सेल कर सके, even it, it is not true, जबकि जानते हुए कि ये सामान स-, भले ही यहाँ सच ना हो, भले ही यह सच ना हो, तब भी उसको क्या करते हैं, तब भी उस प्रोडक्ट को इस तरीके से मार्केट करते हैं, इस तरीके से उसकी मार्केटिंग करते हैं कि आप लोग खरीदने में मजबूर हो जाते हो और वो झूठ ही बोलते हैं आप लोगों के साथ। ये बात है। अगला क्वेश्चन पढ़ो मेरे साथ। Write any four elements that hinder success of democracy. Hinder और ऑब्स्टेकल, ये बहुत जरूरी शब्द है, हिंडर या फिर ऑब्स्टेकल। हिंडर मतलब रुकावट, हिंडर मतलब रुकावट, ऑब्स्टेकल मतलब भी रुकावट। लिख देते हैं, एक काम करते हैं आप लोगों के लिए, आपकी इतनी तो हेल्प कर ही सकते हैं हम लोग, क्योंकि होता यह है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे, कंफ्यूज जाते हैं एग्जाम में। ऑब्स्टेकल्स, एक काम करते हैं, यहाँ पे शायद लिखा नहीं रहा है, हम यहाँ से इससे लिख देते हैं ऑब्स्टेकल्स, ठीक है। हिंडर और ऑब्स्टेकल्स, हिंडर और ऑब्स्टेकल्स का मतलब क्या होता है? हिंडर मतलब होता है रुकावट, क्या होता है? रुकावट, और ऑब्स्टेकल मतलब भी रुकावट या फिर बाधा, आप लोग बाधा भी देख सकते हो, ठीक है, बाधा। तो ये होता है यहाँ पे। तो आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसे कौन-कौन से, राइट एनी फोर एलिमेंट्स, ऐसे चार एलिमेंट लिखिए जो कि बाधा पहुंचाते हैं किसमें, सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी में। तो सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी मतलब तो हमारा जो लोकतंत्र है उसकी सफलता में चार कौन-कौन से ऐसे बाधा पहुँचाने वाले एलिमेंट्स हैं, bad element of society. Golmaal movie आपने देखी होगी, गोलमाल मूवी का एक डायलॉग है ना, बैड एलिमेंट ऑफ सोसाइटी। तो ऐसे कौन-कौन से चार एलिमेंट्स हैं जो कि हैंडल करते हैं सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी को। तो करप्शन हो गया, lack of education, political parties और मनी गैप और रिलीजन एंड कास्ट। आप चार याद कर लेना, हमने पाँच लिख दिया।
देखो आजकल क्या करप्शन बहुत बढ़ गया है, तो करप्शन की वजह से क्या हो रहा है, करप्शन की वजह से हमारे जो सक्सेस है डेमोक्रेसी की, लोकतंत्र की जो सफलता है उसमें रुकावट पैदा हो रही है। क्योंकि क्या करते हैं ये लोग, पॉलिटिकल पॉलिटिशियन और ऑफिसर्स क्या करते हैं, ये करप्टेड हो चुके हैं। क्या हो चुके हैं, करप्टेड हो चुके हैं। इस वजह से आज के समय पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है हमारी डेमोक्रेसी को, हमारे लोकतंत्र को बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, ठीक है, हमारे देश को दिक्कत आ रही है एक तरीके से ये समझ सकते हो। लैक ऑफ एजुकेशन, अब बहुत सारे लोगों के बीच में लेक है, कमी है। किस चीज़ की कमी है, एजुकेशन की कमी है अमंग पीपल, लोगों के बीच में। हिंडर सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी, इसकी वजह से क्या हो रहा है भैया, हिंडर सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी, बाधा पहुँच रही है। पॉलिटिकल पार्टीज भी क्या कर रही है, political parties negative power, political parties के पास अगर नेगेटिव पावर चली जाती है तो वो क्या कर सकती है, hinder the success of democracy, hinder the success of democracy, रट लो इसको तो, hinder the success of democracy. Money gap, अच्छा मनी गैप से क्या समझते हो, पैसों के बीच में गैप, पैसों के बीच में गैप कैसे आएगा भैया, दस का नोट और सौ का नोट आया गैप नब्बे रुपए का, ये नहीं है कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। कॉन्सेप्ट ये है कि कुछ लोग बहुत, कुछ लोग हैं जो बहुत ज़्यादा अमीर है और कुछ लोग बहुत ज़्यादा गरीब है। इस वजह से दिक्कत क्या आ रही है, इस वजह से दिक्कत यहाँ पर ये आ रही है कि मनी गैप बन चुका है, मतलब यहाँ इसकी वजह से क्या हो रहा है, हिंडर ऑफ सक्सेस हो रहा है। आप तो सिंपल सी भाषा में याद कर लो, हिंडर सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी। तो इंग्लिश वाले कैसे याद करेंगे, when some people have a lot of money, when some people have lot of money then other, then other, तो क्या होता है, hinder of success, hinder success of democracy होता है। हिंदी मीडियम वाले कैसे याद करेंगे, भ्रष्टाचार, कई राजनेता और अधिकारी भ्रष्ट हो चुके हैं, वे लोकतंत्र की सफलता में बाधक हैं। लोगों में शिक्षा की कमी लोकतंत्र की सफलता में बाधक है। राजनीतिक दल, राजनीतिक दलों की नकारात्मक शक्ति लोकतंत्र की सफलता में बाधक हो सकती है। धन का अंतर, जब कुछ लोगों के पास दूसरे की तुलना में बहुत अधिक पैसा हो जाता है तो यहाँ लोकतंत्र की सफलता में बाधक बन जाता है। धर्म और जाति, अच्छा एक पॉइंट और रहेगा था हमारा, धर्म और जाति। तो आजकल क्या लोगों, लोग धर्म और जा, जा, जाति में बटे हुए हैं, तो ये भी क्या हो सकता है, रिलीजन और कास्ट क्या हो सकता है, इसका एक रीजन हो सकता है। बाईसवें का और देख लो भैया, write any four suggestion the way of remove the obstacles of democracy. Obstacles मतलब रुकावट, बताया था ना अभी आपको थोड़ी देर पहले कि भूल गए, ऑब्स्टेकल्स मतलब रुकावट और हिंडर मतलब भी रुकावट। तो भैया चार ऐसे कारण बताओ। अच्छा, write any four suggestion the way of removing the obstacles of democracy. किस तरीके से हम लोग ये जो अभी रुकावट आपने पढ़ी थी, आपने जो रुकावट देखी थी, इन रुकावटों को कैसे हटा सकते हैं, बताओ कैसे हटा सकते हैं। तो क्या होगा, good politician and good officers. तो अगर मार्केट में, मार्केट मतलब अगर हमारे पास अच्छे पॉलिटिशियन आ जाएँगे, अच्छे ऑफिसर्स आ जाएँगे जो करप्टेड नहीं होंगे, तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगी, remove the obstacles of democracy. आप लाइन, लाइन लिख देना इसके आगे, ठीक है। Good politician and good officers can remove the obstacles of democracy. Educated people can remove the obstacles of democracy. Educated people मतलब पढ़े लिखे लोग भी हटा सकते हैं। Respect the, every religion and caste. अगर हम लोग हर रिलीजन और हर कास्ट की रिस्पेक्ट करेंगे तो क्या होगा, इससे ये जो हमारा लोकतंत्र है इसकी जो बाधा पहुँचाने वाले एलिमेंट्स हैं वो सारे हट जाएँगे। हमें हर धर्म की और हर कास्ट की इज्जत करनी चाहिए, इक्वलिटी लानी चाहिए। मतलब increase the opportunity of job, अगर हम लोग जॉब अपॉर्चुनिटी बढ़ा देंगे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जॉब मिलेगी लोगों को, तो ऑटोमेटिक यार हमारे देश को फ़ायदा पहुंचेगा। आ रहा है समझ में? हिंदी मीडियम वाले इस तरीके से याद कर लेना, बहुत ईजी है, पढ़ने की जरूरत आपको पढ़नी नहीं चाहिए, सब समझा दिया आपको। देखो मन से भी लिख सकते हो इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन पढ़ लेना, वहाँ पे एग्जाम में आपको मन से लिखने का टाइम थोड़ा कम मिलेगा। आगे देखिए, write any four reason of non cooperative movement 1920। 1920 में एक मूवमेंट हुआ था जिसको बोलते हैं non cooperation movement, non cooperation movement, असहयोग आंदोलन 1920 के कोई चार कारण लिखिए, क्यों हुआ था, इसके चार कारण लिखना है। तो चार कारण कौन कौन से याद करेंगे आप लोग? पहला हुआ था हमारा first world war, first world war. देखो होता क्या था, non cooperative, non cooperation movement एक मूवमेंट है जिसमें गांधी जी ने इसको स्टार्ट किया था। क्यों स्टार्ट किया था वो आपको सुनाते हैं कहानी। समय ये था कि भैया पहला विश्व युद्ध चल रहा था, प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, इसमें अलग-अलग देश पार्टिसिपेट कर रहे थे, युद्ध कर रहे थे। तो ऐसे में क्या होता है, जब अलग-अलग देश युद्ध करते हैं तो एक देश की, हर देश की जो आर्थिक स्थिति है उस कमजोर होने लगती है। क्या होने लगती है? कमजोर, क्योंकि हम, हम दूसरे देशों के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाते हैं कभी-कभी। तो अगर वहाँ पे युद्ध के हालात होंगे तो वहाँ पे काम धंधा चौपट हो जाएगा। तो ऐसे में दूसरे देशों, हर देश के ऊपर आ, बुरा असर पड़ता है, बैड इम्पैक्ट पड़ता है। क्या पड़ता है? बैड इम्पैक्ट पड़ता है। तो पहला वर्ल्ड वार था, उसकी वजह से भी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाया गया था। एक कारण क्या था? जलियांवाला बाग नरसंहार या फिर जलियांवाला बाग मैसिक्री। तो जलियांवाला बाग मैसिक्री भी एक कारण बन सकता है। क्यों बन सकता है जलियांवाला बाग मैसिक्री? आप सभी को पता होना चाहिए, नहीं पता है तो। जलियांवाला मैसिक्री में क्या हुआ था, जनरल डायर जो था, जनरल डायर ने फायरिंग करवा दी थी किनके ऊपर? बहुत सारे लोगों के ऊपर जो कि इकट्ठा हुए थे जलियांवाला बाग में। वहां पर क्या हुआ था भैया, वहां पर लगभग हजारों लोग मर गए थे यार, मार दिया गया था। मतलब क्यों मार दिए गए थे? क्योंकि अंग्रेज उनको अच्छा नहीं समझ रहे थे। अंग्रेज उनको क्या समझ रहे थे कि ये हमारे लिए बाधा पहुंचा सकते हैं, हिंडर पहुंचा सकते हैं हमारी सक्सेस में। इस वजह से उनको क्या कर दिया गया था, उनको मरवा दिया गया था। बहुत सारे मासूम लोग, इनोसेंट लोग मर गए थे उसमें, ठीक है। तो इससे क्या हो गया भैया, हमारे इंडियंस जो थे, Indians people are extremely angry, Indian people are extremely angry, angry extremely मतलब बहुत ज्यादा, बेहद गुस्सा हो गए थे, बेहद गुस्सा हो गए थे। इस वजह से भी हमें नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाना पड़ा, हमें मतलब गांधी जी को चलाना पड़ा। खिलाफत मूवमेंट और रॉयल एक्ट। खिलाफत मूवमेंट क्या है भैया? खिलाफत मूवमेंट क्या था भैया, हमारे जो तुर्की है, हमारा नहीं मतलब तुर्की जो एक देश है, तुर्की में क्या चल रहा था उस टाइम में? वर्ल्ड वॉर चल रहे थे सब जगह पर। तुर्की में खिलाफा जो थे, खिलाफा मतलब जो मुसलमान के एक तरीके से लीडर जो थे मुसलमानों के आ, आप बोल सकते हो धार्मिक गुरु, तो उनके ऊपर खतरा आ गया था। तो इस वजह से जो इंडिया के मुसलमान थे वो उनको सपोर्ट करते थे खिलाफा को। तुर्की के जो खिलाफा थे उनको इंडियन मुस्लिम सपोर्ट करते थे, सपोर्ट कर रहे थे। तो ऐसे में वो किनका अपोज करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने उन्होंने अपोज करना स्टार्ट कर दिया ब्रिटिशर्स का, ठीक है, अंग्रेजों का उन्होंने अपोज करना स्टार्ट कर दिया, मतलब उनके खिलाफ उन्होंने मोर्चा मोर्चा स्टार्ट कर दिया, एक तरीके से समझ सकते हो। उनके खिलाफ उन्होंने प्रदर्शन करना स्टार्ट कर दिया कि हमारे खलीफा जो है वो खतरे में है, तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा सी दिक्कत आ गई थी हमारे इंडिया में। तो एक तो ये कारण हो गया, first world war, Jallianwala Bagh massacre, Khilafat movement और साथ में लास्ट में रॉयल्ट एक्ट। रॉयल्ट एक्ट बहुत सिंपल है। रॉयल्ट एक्ट का मतलब ये होता है, अंग्रेजों ने सोचा कि भैया ऐसे क्रांतिकारी भगत सिंह जैसे क्रांतिकारी, सुखदेव जैसे क्रांतिकारी अगर ये बढ़ते रहे तो भैया हमारी तो पावर खत्म हो जाएगी, अपना तो नाम निशान मिट, मिट जाएगा। तो ऐसे में क्या किया था उन्होंने, बहुत सारे इंडियंस जो थे, बहुत सारे इंडियंस को विथआउट एनी रीजन, बिना किसी कारण के जेल में डालना स्टार्ट कर दिया था, अरेस्ट करना स्टार्ट कर दिया था। तो ऐसे में जो हमारे इंडियंस थे वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली एंग्री हो गए थे। क्या हो गए थे? एक्सट्रीमली एंग्री हो गए थे। किसके खिलाफ एंग्री हो गए थे? ब्रिटिशर्स के खिलाफ एंग्री हो गए थे। और उन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, उनको अपोज करना स्टार्ट कर दिया, उनके खिलाफ खड़े हो गए। तो इन सभी को देखकर गांधी जी ने स्टार्ट कर दिया non cooperation movement. Non cooperation movement start कर दिया। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्या था? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का मतलब ये था कि आपको विदेशी सामान कुछ नहीं खरीदना है, आपको स्वदेशी अपनाना है। आपको क्या अपनाना है? स्वदेशी अपनाना है। आई बात समझ में? तो हिंदी मीडियम वाले, इंग्लिश मीडियम वाले दोनों समझ गए होंगे, बहुत ईजी है। प्रथम विश्व युद्ध कारण था जलियांवाला बाग नरसंहार या फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड। उसके अलावा खिलाफत, खिलाफत मूवमेंट, खिलाफत क्षण, रॉयल्ट एक्ट, ये सारे के सारे कारण बन गए थे किसके? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को स्टार्ट करने के। कब हुआ था ये? 1920 में। और जलियांवाला बाग कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में। मतलब एक साल बाद ही क्या स्टार्ट कर दिया गांधी जी ने? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट कर दिया था। Write any four reason of non cooperation movement 1920। अच्छा ये तो बता दिया आपको, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। What is political parties? Political parties क्या क्या होती हैं, क्या क्या होती है पॉलिटिकल पार्टीज, इसके ऊपर क्वेश्चन आया था। देखिए, political parties are group of people. Political parties क्या होती है? एक ग्रुप ऑफ पीपल होती है। कौन होती है? ग्रुप ऑफ पीपल। मतलब ग्रुप मतलब क्या होता है भैया? समूह। तो जब लोगों का समूह बन जाता है तो क्या उसे राजनीतिक पार्टी बोल देते हैं? नहीं, सिर्फ राजनीतिक पार्टी में ग्रुप होना जरूरी नहीं है। उन ग्रुप का एक टारगेट होना चाहिए, एक आइडिया होना चाहिए, एक लक्ष्य होना चाहिए। क्या होना चाहिए? हु हैव सिमिलर आइडियाज, उन सभी के एक सिमिलर आइडियाज होने चाहिए। सभी एक ही काम करना चाहिए। एक काम का मतलब है सबका एक ही आइडिया होना चाहिए, सभी का एक ही लक्ष्य होना चाहिए कि हमारे देश को आगे बढ़ाया जाए, हमारे देश को चलाया जाए, देश की, आ, देश को काम जो है उसको बांटा जाए, देश का जो चलाना चाहिए, उसको चलाया जाए। समझ रहे हो आप लोग? थोड़ा जल्दी जल्दी हो गया है, इसलिए थोड़ा सा गड़बड़ी हो गई है, लेकिन आप लोग समझ गए होंगे पॉलिटिकल पार्टीज़ का काम क्या होता है। Political parties are group of people. Political parties क्या होती है? ग्रुप ऑफ़ पीपल होती है, जिनका सिमिलर आइडिया होता है, जिनके पास सिमिलर आइडियाज़ होते हैं और साथ में वो क्या करते हैं? देश को चलाने के लिए सक्षम हो जाते हैं या बनना चाहते हैं। ऐसा आप लोग समझ सकते हो। दे वर्क टुगेदर, सभी के सभी जो भी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर लोग होते हैं वो एक साथ काम करते हैं, भाईचारे के साथ काम करते हैं, यूनिट के साथ काम करते हैं, टू गेट their member, ताकि उनके जो मेंबर्स हैं, to get their members elected to the important government position, ताकि उनके जो मेंबर्स हैं वो कहाँ कहाँ पहुँच जाए, इलेक्टेड हो जाए, इलेक्शन में कहाँ पे इलेक्टेड हो जाए, गवर्नमेंट पोजीशन के ऊपर इलेक्टेड हो जाए, ठीक है, सिलेक्ट हो जाए, लाइक प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर। इसलिए क्या करते हैं वो वर्क टुगेदर करते हैं, एक साथ काम करते हैं। अब भाई एग्जाम्पल तो आप सभी को याद ही होंगे, Indian National Congress INC, Indian National Congress, Bharatiya Janata Party BJP, Aam Aadmi Party आप, ये इसके एग्जाम्पल्स लिख देना, ठीक है। लिख के आओगे ना तो मजे आ जाएँगे कॉपी चेक करने वाले को, चलो आपको आता है कुछ ना कुछ तो, ठीक है। पॉइंट लिख के आओगे तब भी एक नंबर दे देगा आपको। राजनीतिक दल क्या है? राजनीतिक दल ऐसे लोगों के समूह हैं जिनके विचार एक जैसे होते हैं, किसी आ, किसी देश को कैसे चलाए चलाना चलाना जाना चाहिए ये भी उनको पता होना चाहिए। वे अपने सदस्यों को राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री जैसे महत्वपूर्ण सरकारी पदों पर निर्वाचित कराने के लिए मिलकर काम करते हैं। उदाहरण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी, आप। इस तरीके से आप लोग याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, write three characteristics functions of political parties. आपने पॉलिटिकल पार्टीज तो बना ली, अब उनके काम क्या क्या है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, वो आपको बताना है। विशेषता बताओ, काम बताओ, क्या काम करती है पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है। अब ये मत बोल देना पॉलिटिकल पार्टीज क्या करती है, हमारे गाँव में सड़क बनाती है, ऐसे जवाब नहीं चाहिए हमको। आपको क्या बोलना है भैया, पॉलिटिकल पार्टी सड़क नहीं बनाती, गवर्नमेंट सड़क बनाती है। एक बच्चा था हमारा, उसने बोला था एक बार हमसे कि सर पॉलिटिकल पार्टीज तो सड़क बनाती है, तो हमने उसको जवाब दिया था, ऑनलाइन क्लास पढ़ाते थे हम पहले साल, पिछले साल, तो उसमें एक बच्चे ने जवाब दिया था हमें। लेकिन ध्यान रखना, गवर्नमेंट जो है वो सड़क बनवाती है, वो ही काम करती है। पॉलिटिकल पार्टीज का काम क्या है? पॉलिटिकल पार्टी जब तक गवर्नमेंट में नहीं आ जाती तब तक ये काम नहीं करती है वो, ठीक है। पॉलिटिकल पार्टी के जो मेन तीन चीजें वो ये होती कि ऑर्गेनाइजेशन करना, शेयर्ड आइडियाज और इलेक्शन पार्टिसिपेशन, ये तीन मेन काम होते हैं। ऑर्गेनाइजेशन मतलब political parties have leaders and members who work together. Political party का सबसे बड़ा जो काम है वो ये है कि political parties have leaders and members who work together. तो वहाँ पे क्या करते हैं, ये पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्गेनाइज करती है, मतलब सभी की सभी लीडर्स जो हो गए, मेंबर्स हो गई, उनको सबको एक साथ काम करवाने के लिए ये ऑर्गेनाइज करती है, चीज़ों को बनाती है। इस तरीके का एटमॉस्फेयर, इस तरह का एनवायरनमेंट बनाती है कि सारे के सारे लीडर्स हो गए, सारे के सारे वर्कर्स हो गए, सारे के सारे मेंबर्स हो गए, वो वर्क टुगेदर करे। कैसा करे? वर्क टुगेदर।
एक साथ काम करें। तो एक साथ काम करना एक पॉइंट हो गया। दूसरा हो गया share ideas. Member of the parties have similar belief and ideas about how the government should run. तो इनका एक मेन काम ये होता है कि वो ऐसे ऐसे आइडिया मीटिंग में लेके आए जो कि क्या कर सके, गवर्नमेंट को रन करने के लिए जरूरी हो, ठीक है, गवर्नमेंट को रन करने के लिए जरूरी हो। ये हमारे दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट क्या बोलोगे, Election participation. Parties join elections to get their members into important government roles. अब भैया एक काम जो आप सभी को पता होना चाहिए, वैसे पता होगा कि पार्टीज क्यों होती है, ताकि वो इलेक्शन जीत सके, ठीक है। इलेक्शन में पहले तो पार्टिसिपेट करना पड़ेगा तब तो जीतेंगे। तो इलेक्शन में पार्टिसिपेट कैसे करेगी, parties join election, parties election को ज्वाइन करती है to get their members into the important government roles, to get their members into the important government roles. तो वो क्या करती है, पॉलिटिकल पार्टीज जो होती है वो इलेक्शन को ज्वाइन करती है, लक्ष्य ये बनाती है कि हमारे जो मेंबर्स हैं वो किसमें चले जाएँ, गवर्नमेंट रोल्स में चले जाएँ। तो ये तीन पॉइंट हो गए। हिंदी मीडियम वाले क्या याद रखेंगे, संगठन बनाना, साझा विचार, उसके बाद चुनाव में भागीदारी। ये चार तीन पॉइंट आपके लिए हो गए, ठीक है। तो मन से लिख देना कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें अभी एकता बना के रखना, इसमें एक साथ काम करना, मतलब एक साथ काम करना, एक साथ विचारों को रखना, चुनाव में भागीदारी, ठीक है, पार्टिसिपेशन इन द इलेक्शन, इस तरीके से आप लोग याद कर लेना। अठारहवां क्वेश्चन है, what is basic industry, write with example. तो बुनियादी उद्योग क्या है, उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है। बेसिक इंडस्ट्री क्या क्या होती है भैया हमारी, तो basic industries are those that produce raw material और प्रोड्यूस एसेंशियल सर्विस। बुनियादी उद्योग वे हैं जो कच्चे माल का उत्पादन करते हैं या आवश्यक सेवाएँ प्रदान करते हैं। They form the foundation of an economy supporting other industries. They form the foundation of the economy. वे अन्य उद्योगों का समर्थन करते हुए एक अर्थव्यवस्था की नींव रखते हैं। देखो बेसिक इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री होती है जो कच्चा माल बनाती है, रॉ मटेरियल, क्या बोलेंगे हम लोग, रॉ मटेरियल बनाती है, और इसेंशियल मतलब जरूरी, इसेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती है। कैसी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, इसेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती है। बेसिक इंडस्ट्री क्या प्रोवाइड करती है भैया, इसेंशियल सर्विस प्रोवाइड करती है, साथ में रॉ मटेरियल कच्चा माल बनाती है। आई बात समझ में, उनको बोलते हैं basic industry. They form the foundation of an economy. वो क्या रखती है, नींव रखती है। किसकी फाउंडेशन रखती है, इकोनॉमी की। इकोनॉमी मतलब हमारे देश, हमारा देश जो है उसके पैसा वैसा जहाँ से बनता है, पैसा जो होता है, पैसे का चलना फिरना, ये चीजें जो होती है वो इकोनॉमिक के अंदर आती है। आ रही बात समझ में, they form the foundation of the economy. Bharat की अर्थव्यवस्था जो है उसका ध्यान कौन रखता है भैया, बेसिक इंडस्ट्री का काम होता है कि इसकी नींव रखे ताकि हमारी हमारी जो इकोनॉमी है वो चलती रहे। आ रही है बात समझ में, सपोर्टिंग अदर इंडस्ट्री, इसी के साथ साथ अदर इंडस्ट्री को सपोर्ट करना भी किसका काम है, बेसिक इंडस्ट्री का काम है। आई बात समझ में, बेसिक इंडस्ट्री क्या करती है, सपोर्ट किसको करती है, अदर इंडस्ट्री को करती है, बाकी इंडस्ट्री को सपोर्ट करती है, उद्योगों को सपोर्ट करता है। एग्जाम्पल से पहले हम लोग हिंदी मीडियम में आपको समझा देते हैं। बुनियादी उद्योग, बुनियादी उद्योग वे हैं जो कच्चे माल का उत्पादन करते हैं या आवश्यक सेवाएँ प्रदान करते हैं। वे अन्य उद्योगों का समर्थन करते हुए एक अर्थव्यवस्था की नींव रखते हैं, बनाते हैं, रखते हैं, कुछ भी। एग्जाम्पल क्या हो गया भैया इसके? एग्जाम्पल है mining is a basic industry because it extract raw material like coal, iron और this materials are then used by other industry to make things like steel, generate electricity. देखो इससे आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो जो माइनिंग होती है, माइनिंग समझते हो? तो जो माइनिंग होती है हमारी, तो माइनिंग जो होता है मतलब जहाँ पर हमारे जो कोयले की खदानें जो होती है, तो वहाँ से जो कोयला निकलता है, तो कोयला किसके अंदर आता है भैया? कोयला और आयरन, ये आता है हमारे बेसिक इंडस्ट्री के कारण। क्यों आता है? क्योंकि बेसिक इंडस्ट्री जो होती है कच्चा माल बनाती है, तो कोयला क्या है? कच्चा माल हो गया। दूसरी बात क्या बताई थी हमने कि इनको दूसरी इंडस्ट्री को सपोर्ट करना है। कैसे सपोर्ट करेगी? अब भैया कोयला बनेगा तो कोयले से क्या बन जाएगा? कोयले से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो सकती है। आयरन जो हो गया, आयरन से स्टील, मतलब आयरन हो गया, इससे हम लोग भी एनर्जी बना सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं एज अ कंडक्टर। तो इस तरीके से आप लोग समझ रहे होंगे कि एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री को सपोर्ट करती है, क्योंकि एक इंडस्ट्री का काम है कि रॉ मटेरियल तैयार करना, दूसरी इंडस्ट्री का काम है कि उसको और अच्छे से और भी ज़्यादा मैन्युफैक्चर करना और भी अच्छे से उसको मॉडिफाई करना। तो अलग-अलग इंडस्ट्रीज हैं जो एक दूसरे को सपोर्ट करती है। तो mining is an example of, किसका एग्जाम्पल है अगर कोई पूछ ले आपसे तो क्या बोलोगे? Mining is an example of basic industry. Hindi में सुन लो, खनन एक बुनियादी उद्योग है। खनन मतलब वही हमारा माइनिंग, क्योंकि यहाँ कोयला या लोहा आवश्यक जैसे कच्चे माल को निकालता है, फिर इन सामग्रियों का उपयोग अन्य उद्योगों द्वारा स्टील जैसे जैसी चीजें बनाने या बिजली उत्पादन, उत्पादन करने के लिए किया जाता है। अट्ठारहवां देख लो और वाला, write any three measure to control water pollution. भैया पानी गंदा हो रहा है, पानी को वाटर पोल्यूशन हो रहा है, इसको कंट्रोल कैसे करोगे? पानी को कंट्रोल कैसे करो, मतलब पानी वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल कैसे करोगे? तो बहुत सिंपल है ये, क्लीनिंग फैक्ट्री, मतलब आपको अगर वाटर पोल्यूशन को रोकना है, पानी को गंदा होने से रोकना है, तो क्या करोगे? आपको क्लीनिंग फैक्ट्रीज, आपको क्या करना पड़ेगा भैया? क्लीनिंग फैक्ट्रीज, मतलब make factories clean their waste water before it goes into the river. मतलब यहाँ पर ये हो रहा है कि जैसे जो बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज होती है उनका पानी कहाँ पे जाता है? नदियों में जाता है। तो वो जो वेस्ट वाटर है उसको नदियों में जाने से आपको रोकना है। आपको रोकना है मतलब कि क्वेश्चन में इस तरीके से आपको बताना है। उसके बाद रूल्स ऑफ फॉर कंपनीज, आपको ऐसे नियम बना देना है, स्ट्रिक्ट नियम बनाना है, ऐसे स्ट्रिक्ट नियम बनाना है कि company so that they do not put bad stuff, stuff मतलब चीजें, bad stuff in the water, punish them if they break the rule. तो मतलब क्या हुआ कि वो बैड स्टफ्स वाटर में ना फैलाएँ। इसके अलावा पनिश करो उनको, क्या करो? पनिश करो। क्यों करो? If they break the rules, अगर वो नियम ब्रेक करते हैं तो उनको पनिश करो, ये होना चाहिए, ऐसा रूल बनाना चाहिए हमें। टीच एवरीवन, अब भैया आपको शिक्षा भी प्रोवाइड करनी है, शिक्षा भी देनी है। ऐसे लोग जिनको ज़्यादा नॉलेज नहीं है कि भैया वाटर पोल्यूशन कितना नुकसानदायक है, तो उनको टीच करना जरूरी है। Tell people how to throw away things without hurting the water. आ रही बात समझ में?
लोगों को जागरूक बनाओ कि भैया वाटर को पोल्यूट मत करो, ये बहुत ज़रूरी है। अगर पानी नहीं रहेगा तो क्या करोगे, पियोगे क्या? तो ये चीज़ होती है। हिंदी मीडियम वाले क्या याद रखेंगे, सफाई कारखाने जो है नदियों में जाने से पहले कारखानों के अपशिष्ट जल को साफ करें, कंपनियों के लिए नियम बनाएं, उसके बाद लास्ट में सबको सिखाओ। आ रही बात समझ में? अब आप लोग पढ़ लेना, हिंदी में तो आप लोग सभी पढ़ ही लोगे, कोई दिक्कत ही दिक्कत ही नहीं है। तो चलते चलो हमारे साथ साथ सत्रहवें क्वेश्चन में पहुंच चुके हैं हम लोग, और वाला करेंगे। अच्छा ये क्वेश्चन तो कौन सा था हमारा, अट्ठारहवें का और था। अब शायद ही हमने सत्रहवें का और लिख दिया है, बाकी सत्रहवा का लास्ट क्वेश्चन एक हमारा शायद रह गया है, ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं। अट्ठारहवां का और उन्नीसवें का और, अच्छा एक क्वेश्चन हमारा रह गया है, कोई बात नहीं, ये जो पीडीएफ है MP Board Education ऐप के ऊपर मिल जाएगी आपको, तो वहाँ पे आप लोग चेक कर लेना, वहाँ पे हम लोग अलग से ऐड कर देंगे इसको, ठीक है, अपडेट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी एक क्वेश्चन तो है, आप लोग भी थोड़ा सा मेहनत करना, एक क्वेश्चन अपने हिसाब से कर लेना। हम सत्रहवां नहीं करवा रहे हैं, सत्रहवें का और वाला करवा रहे हैं। Write about conserve conventional source of energy with example. अच्छा आपको क्या पूछा जा रहा है कि आप वो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी लिखो और उनके एग्जाम्पल लिखो। अब कन्वेंशनल सोर्स क्या होते हैं? कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत, मतलब ऐसे जो सबसे बेसिक स्रोत हैं, पारंपरिक स्रोत हैं, उनको लिखो ऊर्जा के। देखो ऊर्जा में बहुत सारी चीज़ों से मिल सकती है, एनर्जी में बहुत सारी चीज़ों से मिल सकती है, लेकिन सबसे बेसिक चीज़ क्या होती है जिनसे मिलती है, उनको लिखना है आपको, साथ में एग्जाम्पल भी लिखना है। तो कोल हो गया, कोयला जो हो गया, देखो पहले जब लाइट नहीं थी तब तो क्या होता था, कोयले का काम होता था, कोयले से हमें एनर्जी मिलती है। उसके बाद ऑयल हो गया, ऑयल से भी एनर्जी मिलती है, ठीक है, पेट्रोल वगैरह, केरोसिन मतलब कि घासलेट। हाइड्रो पावर मतलब पानी जो होता है, हाइड्रो पावर समझते हो, पानी जब जैसे बड़े बड़े बांध होते हैं वहां पे हाइड्रो पावर बनता है, ठीक है, तो ये हो गया। उसके अलावा न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी मतलब यही हमारे एटम बम वगैरह, तो वो भी हमारा एक क्या हो गया, कन्वेंशनल सोर्स हो गया, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी हो गया। इसके अलावा नेचुरल बायोमास ये हमारा हो गया, ट्रेडिशनल बायोमास ये हमारा हो गया, बायोगैस समझते हो, बायोगैस, ठीक है, बायोगैस बायोमास ये इसमें जाएंगे हमारे। तो छः पॉइंट है, आपको इसे भी अच्छे से चार पांच तैयार करके जाना, हो सके तो छः याद कर लो, बहुत ईजी है। कोल हो गया, ऑयल गैस हो गया, hydro power, nuclear energy, natural biomass, traditional biomass. देखो कोल क्या होते हैं, mined from the earth, mine कहाँ से होते हैं ये लोग, अर्थ के अंदर से इनको माइंड किया जाता है। Coal is burn to produce electricity, coal is burn, burn मतलब जलना, कोल को जल, जलाया जाता है ताकि क्या प्रोड्यूस करे वो, electricity. It is an major source of power in many countries, और ये क्या है, मेजर सोर्स ऑफ पावर है मेनी कंट्रीज, बहुत सारी कंट्री में तो आज भी ये मेजर सोर्स है, मतलब सबसे ज़्यादा जरूरी सामान यही है कोल, कोयला, कोयले से एनर्जी बन रही है। तो इस तरीके से आप लोग पढ़ लेना यार, बहुत सिंपल है। अगर जहाँ पे दिक्कत आए वहाँ पे आप लोग ये हिंदी मीडियम में भी हमने आपको दे रखा है, तो हिंदी मीडियम में पढ़ लेना कहीं पे दिक्कत आए तो, ठीक है। तो काफ़ी ईजी चीज़ है और कम से कम ये सारे नाम याद रखना, आई बात समझ में, तो ये रहेगा।
इस तरीके से हम लोग पहुँच चुके हैं सैंपल पेपर सॉल्यूशंस पर। तो यहाँ तक हमने 2022 तक कर लिए हैं, ठीक है। अब हम लोग सैंपल पेपर स्टार्ट करेंगे।